पाठ सात, एक अनेक, वचन, वन एंड मैनी, Number. देखिए, पढ़िए और समझिए। एक, अनेक, लड़का, लड़के, चूहा, चूहे। आपने देखा कि ऊपर दिए लड़का तथा चूहा शब्दों से उनकी संख्या एक और लड़के एवं चूहे शब्दों से उनकी संख्या एक से अधिक अर्थात अनेक होने का बोध हो रहा है। इन्हें व्याकरण में वचन कहते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं, एक या अनेक का बोध कराने वाले शब्द के रूप को वचन कहते हैं। वचन के भेद। हिंदी भाषा में वचन दो प्रकार के होते हैं। vachan ekvachan, bahuvachan. ekvachan शब्द के जिस रूप से उसके संख्या में केवल एक होने का बोध हो उसे ekvachan कहते हैं, जैसे पंखा, नदी, माला, वस्तु आदि। bahuvachan शब्द के जिस रूप से उसके संख्या में एक से अधिक अर्थात अनेक होने का बोध हो उसे bahuvachan कहते हैं, जैसे पंखे, नदियां, मालाएं, वस्तुएं आदि। याद रखिए, कुछ शब्द सदैव ekvachan में प्रयोग होते हैं, जैसे भीड़, जनता, पानी, घी, दूध, बुढ़ापा आदि। कुछ शब्द सदैव bahuvachan में प्रयोग होते हैं, जैसे आंसू, प्राण, दर्शन, समाचार, हस्ताक्षर आदि। सम्मान देने के लिए ekvachan के स्थान पर bahuvachan का प्रयोग किया जाता है, जैसे दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं, पिताजी बाहर गए हैं। नीचे दिए गए कुछ ekvachan तथा bahuvachan शब्दों को पढ़िए। ekvachan, bahuvachan, आंख, आंखें, पुस्तक, पुस्तकें, बेटा, बेटे, मेला, मेले, केला, केले, कमरा, कमरे, पत्ता, पत्ते, बच्चा, बच्चे, रात, रातें, महिला, महिलाएं, माला, मालाएं, डिबिया, डिबियां, चूहिया, चूहियां, चिड़िया, चिड़ियां।
पौधा, पौधे, मुर्गा, मुर्गे, बकरा, बकरे, नारी, नारियाँ, ऋतु, ऋतुएँ, मैं, हम। आओ दोहराएँ। एक या अनेक का बोध कराने वाले शब्द वचन कहलाते हैं। वचन के दो भेद होते हैं, ekvachan और bahuvachan. शब्द के जिस रूप से उसके संख्या में एक होने का बोध हो, उसे ekvachan कहते हैं। शब्द के जिस रूप से उसके संख्या में एक से अधिक होने का बोध हो, उसे bahuvachan कहते हैं।